Good afternoon children, welcome to my YouTube channel. आज हम सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज 8.1 का क्वेश्चन नंबर 9। हमें गिवन है in triangle ABC right angled at B, if tan A equals to 1 upon under root 3, then find the value of sin A into cos C plus cos A into sin C. और सेकंड पार्ट में cos A into cos C plus sin A into sin C. तो इसके लिए सबसे पहले सॉल्यूशन में लेट अस स्टार्ट। वही वाला मेथड हमारे पास जो गिवन है, tan A equals to 1 upon under root 3। Tan A के अकॉर्डिंग हमें ट्राइंगल बनाना है, लेकिन हमें एक और कंडीशन दी है कि राइट एंगल जो है it should be at B, वो बी पर ही होना चाहिए। ओके, स्टार्ट करते हैं। बना लिया मैंने ट्राइंगल। क्या बोला है, right angle should be at B. तो ट्राइंगल हमारा राइट एंगल पे है। अब आप ए, मैं अब यहाँ से आ, इस वाले क्वेश्चन में ए मैं यहाँ ले रही हूँ, मतलब थीटा यहाँ ले रही हूँ, और ये है हमारे पास सी। तो according to this it will be its base and its base will be this. तो सबसे पहले तो जो गिवन है उसके अकॉर्डिंग कर लेते हैं। टेन क्या होता है, P upon A, P upon B, P upon B. तो पी क्या है हमारे पास 1 और बी क्या है अंडर रूट थ्री। ये वैल्यूज हमें गिवन है। ओके, हो गया पी अपॉन बी। अब अकॉर्डिंग टू ए, अब ए के लिए हम देखेंगे, ए के लिए हमारा थीटा ए पे बन रहा है, इसलिए ए के लिए ए बी उसका बेस है और बी सी उसका परपेंडिकुलर है। तो दैट मीन्स कि हमारा बेस जो है वो अंडर रूट थ्री है और परपेंडिकुलर इसके लिए क्या बन रहा है 1। हम लगाएंगे पाइथागोरस थ्योरम। सो बाय, क्योंकि हमारे पास तीसरी साइड नहीं है वो हमें फाइंड आउट करनी पड़ेगी। By Pythagoras, Pythagoras theorem H square equals to P square plus P square. H is again A C ही बन गया हमारे पास और बेस बन गया बी सी एंड परपेंडिकुलर हो गया हमारे पास इस, क्या क्या है हमें दिया हुआ, परपेंडिकुलर बन रहा है हमारे पास ए बी। अब जो जो वैल्यू गिवन है उसको रिप्लेस कर लो। बी सी हमारे पास 1 है और ए बी हमारे पास अंडर रूट थ्री है। सो ए सी हमें फाइंड आउट करना है एज इट इज, 1 का स्क्वायर 1। अभी हमने पिछले क्वेश्चन में किया था कि रूट से स्क्वायर से रूट कट जाता है, तो इसका स्क्वायर और रूट ये कट गए, ये हो गया 3 Three plus one four, then A C will be square root of four and A C आ गया हमारे पास two, two centimetre. A C is two. अब हमें क्या क्या फाइंड आउट करना है, हमें बोला है फर्स्ट पार्ट में, फर्स्ट पार्ट में अब हमें फाइंड करना है sine A cos C plus cos A into sine C. तो इसके लिए आप रेशियो बनाना चाहते हो तो यहाँ पे रेशियो बना लो। साइन ए, साइन ए हम कैसे बनाएँगे, यहाँ देखो साइन हमें पता है पी अपॉन एच होता है, तो ए के लिए हमारे पास पी क्या है, परपेंडिकुलर है वन, हाइपोटेन्यूज आ गया टू, और cos C, cos C cos होता है बी अपॉन एच, तो कॉस सी, सी के लिए अब ये बेस है तो बी अपॉन एच इसका बेस हो जाएगा वन और हाइपोटेन्यूज आ गया टू। वैसे ही और क्या निकालना है, ओके हमें और चाहिए cos A, cos A, cos फिर अगेन बी अपॉन एच होता है, लेकिन अब हम निकालेंगे ए के अकॉर्डिंग क्योंकि थीटा है हमारा ए, तो ए के according base will be A B, A B की वैल्यू क्या है अंडर रूट थ्री और एच इज टू, एंड और क्या चाहिए हमें साइन सी, साइन सी देखो सी साइन हमें पता है पी अपॉन एच होता है, तो सी के लिए ये बेस है, ये परपेंडिकुलर, तो परपेंडिकुलर है सी के लिए ए बी, ए बी की वैल्यू है रूट थ्री और हाइपोटेन्यूज है हमारे पास जो अभी हमने फाइंड आउट किया पाइथागोरस थ्योरम से टू। अप्लाई, अब इसको इसमें फिलअप कर दो। साइन ए की वैल्यू क्या है हमारे पास आ गई वन अपॉन टू इंटू, याद रखो ये जो दो रेशियो साथ में लिखे होते हैं इसका मतलब मल्टीप्लाई होता है, और cos C one upon two plus cos A under root three upon two into cos C sine C also under root three upon two, multiply कर दो। वन वन जा वन, टू टू जा फोर, न्यूमिरेटर से न्यूमिरेटर को मल्टीप्लाई करना है, डिनोमिनेटर से डिनोमिनेटर को, प्लस वैसे ही under root three under root three, like roots को जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो रूट्स कट जाते हैं, हमारे पास सिर्फ इन दोनों का एक ही डिजिट आता है, एक ही पेयर आता है, तो रूट थ्री से रूट थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास थ्री आएगा और टू टू ज़ा फोर। सॉल्व करेंगे इनको, डिनोमिनेटर सेम है तो कॉमन हो गया, न्यूमिरेटर्स हो जाएँगे add, four upon four, four one ज़ा फोर, हमारे पास आंसर आ गया वन। फर्स्ट पार्ट का आंसर है one. Second part, second part में क्या बोला है, सेकेंड पार्ट में बोला है cos A into cos C plus Sine A into sine C. Ratio हमने निकाले हैं, वैल्यू फाइंड रिप्लेस कर लो, अब फाइंड आउट हुई है वैल्यू। कॉज ए की वैल्यू है root three upon two into cos C है हमारे पास one upon two. Sine A, sine A है हमारे पास वन अपॉन टू और साइन सी है under root three upon two. फिर अगेन वही मल्टीप्लाई करो, अंडर रूट थ्री वन ज़ा अंडर रूट थ्री, टू टू ज़ा फोर, प्लस, सॉरी प्लस नहीं है ये क्वेश्चन में माइनस है, ये मिस्टेक से लिखा गया है, सॉरी, इसको माइनस का साइन लगाओ, इसमें माइनस है, okay sorry, under root three upon four. Again LCM, denominator same है और न्यूमिनेटर्स माइनस हो जाएंगे, under root three minus under root three क्या हो जाएगा, जीरो अपॉन फोर। तो आंसर क्या होगा, जीरो, क्योंकि जीरो को जब हम किसी नंबर से डिवाइड करते हैं या मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर जीरो ही होता है। Thank you for watching my channel. I hope आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया होगा। तो प्लीज़ लाइक करो, शेयर करो चैनल को और कमेंट्स जरूर लिखना। Thank you.